So, once again, welcome you all students. मेरा नाम है विनोद मौर्या और मैं आप सभी लोग का हमारी स्यूदीब चैनल पर स्वागत करता हूँ. जिसका नाम है विनोद सर क्लासेज. जोस्तो, अगर आप लोगों में से अभी तक हमारी चैनल को like, share and subscribe करना भूल गये हो, तो जल से जल फटाउट हमारी चैनल को like, share and subscribe भी कर लिजेगा. और चैनल से जुड़े हर लेटिस्स कबर पाने के लिए आपको bell icon को भी दबाना होगा. so that हमारे चैनल से हर लेटिस्ट अपडेट सबसे पहले आप तक पहुँच जाए so दोस्तो हमने जो प्रीवेज वीडियो था वहाँ पर बेसिक्स और प्रैक्टिसेट नमबर 1.3 हमने देखा था आज हम लोग प्रैक्टिसेट नमबर 1.3 को सॉल करने वाले हैं तो जल्दी से जल्दी हम लोग फटा फट इस लेक्ट्टर को शुरू करते एक शॉर्ट इंट्रो के बाद में तो चलिए दस्तो प्रैक्टिसेट नमबर 1.3 का सबसे पहला सम ले ले लेते हैं क्या देकर रखा है कोश्च नमबर 1 में आपको यहां पर गोला गया कि जो पाला स्टमेंट है क्या है ट्रू है क्या सी जो है सेट बी का सबसेट हो सकता है क्या जड़ा देख लेते हम लोग यहां पर सी के पास के अलिमेंट है बी एंडी क्या वह एलिमेंट बी सेट बी के पास बी नहीं है देखो यहां पर कंफ्यूज मत हो जाओ बच्छो यहां पर सेट डी के पास एफ़ाच कहया क्यों से अलिमेंट है बी एंडी और सेट बी के पास कहते है इसका बातम सेट के बातन बी का सबसेट कब बनेगा okay set c just because of set नहीं है तो यह statement का क्या फॉर्स है पहला वाला statement okay so यहां पर क्या वोलेंगे यह false हम लोग यहां पर लिखेंगे q false since okay every element of set c is not the element of set b आपर क्या आपको बताना पड़ेगा every element of set C is not the element of set B, okay, set C के जितने भी element of set B के पास नहीं है, इसका मतलब C जो है subset नहीं है set B का, यह तो false statement है, चलो, next one ले लेते, क्या A subset है D का, A के पास देखो A, B, C, D, E है, और D के पास क्या A और E है, तो A D का subset है कि D A का subset है यहाँ पे, okay, D A का subset होना चाहिए, यहाँ पे इन्होंने A D का देखा रहा है, तो यह statement भी false है, okay, यहाँ पर भी होई लिखेंगे, since every element of set A is not the element of set B, set A is not the element of set D, okay, चलो, third one देख लेते हैं, D is the subset of set B, क्या D B का subset है, D B का subset है, अगेन यहाँ पे D के पास A है, बट set B के पास A नहीं है, तो no, यह भी false है, मतलब सारे के सारे statement इन्होंने false ही देखा रखे हैंगे, so, यहाँ पर क्या लिखेंगे, हम लोग, since every element of set D is not element of set B, every element of set D is not the element of set B, okay, so, I hope यह clear हो गया होगा, आपको question number one के तीन साम आगे भी है, चलो भी देख लेते हम लोग फटा बट, अभी false one देखो, D is the subset of set A, क्या D A का subset है, क्या D A का subset है, यह, of course, set D के पास A and E है, set A के पास B A and E है, और A के पास D से ज्यादा element है, तो इसका मत्तब D subset बन जाएगा, यह, तो यह statement क्या यहाँ पर है true है, okay, so, यहाँ पर true की है, since every element of set D is the element of set A, since हम लोग क्या लिखेंगे, every element of set D is an, element of set A, okay, so, यह statement true होगया, next one, mix but A के पास नहीं है F, okay, so, यहाँ पर set B के पास element F है वो A के पास नहीं है, तो यहाँ पर set B के पास覺 element F है वो A के पास नहीं है, तो B, A का subset नहीं बन सकता है तो यह आपका false statement है यहाँ पर reason क्या लिखोगे Since Every element of set is not an element of set है Every element of set B is not the element of set A Okay Next one तो यहाँ बन सकता है Next one C is the subset of set A क्या c A का subset बनेगा या उपकुद बन जाएगा set C के पास दो element B and D और वह element A में भी है तो बिल्कुल यह statement क्या है true है Okay तो यहाँ पर क्या लिखेंगे यहाँ बन डिशे शेँरा लौ्ट है यहाँ यहाँ ठीज़ि़्र है अलिए आते इस्किर्स मेर्द लेग आपको क्या देकर रखा है take the set of national number from 1 to 20 as a universal set आपको बोला गया है कि एक set लो national number का 1 से लेकर 20 तक और उसको universal set ले लेना and should add set x and y by using the Venn diagram तो यहाँ पर अभी हम लोग क्या करेंगे पहले काम करते हैं separately हम लोग Venn diagram प्रॉक कर लेते हैं मत्तब यहां पर हम लोग universal set ले लेते हैं तो हमारा जो universal set है उसको हम लोग capital U से represent करते और इस universal set के अंदर elements कौन-कौन से होने चाहिए 1 से लेकर 20 तक होने चाहिए तो यहां पर अभी मैं काम करता हूं ऐसे पूरे के पूरे elements नहीं लिखूंगा मैं यहां पर shortcut में लिख लेता हूं 1234, dot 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 और लास्ट में आपका 19 20 ठीक है वन से लेके 20 तक बोला गया है और उसको जो universal set आपको consider करना है एक एक लेना है वन से लेके 20 जाग और इसको universal set लेना है अब set X और set Y को represent करना है पहला तो set X को लेक लेते हैं हम लो यहां पर तो जो set X है यहां पर उसको भी listing form में लिक लेते है अब यहां पर देखर रखा है आपको rule method में तो X is a set of all Xs that X एक natural number होना चेह और जो X का value यहां पे क्या दिया गया X का value क्या दिया गया greater than 7 but less than 15 greater than 7 मत्तर्ब X का value शुरुवात कहा से करना पड़ेगा हम 8 से शुरुवात करना पड़ेगा 8 9 10 11 12 13 और 14 क्योंकि less than 15 बोला है less than 15 मत्तर्ब हमें यहां पे 14 तक जाना पड़ेगा अब इसको मैं represent कर देता हूं वेंड डाइग्रम के तुरू यहां पर वेंड डाइग्रम ड्राव कर लेते हैं अब आपको भी बता है कि universal set जो होता है तो वेंड डाइग्रम में जब भी हम लोग universal set को ड्राव करेंगे तो आपको rectangular shape में ड्राव करना होगा तो यह है हमारा universal set इसको मैं यहां पर बोल दूंगा यह हमारा universal set है यू अब यह जो set x है set x को भी हमें क्या करना पड़ाएगा set बनाना पड़ाएगा यहां पर तो मैं इसको बना लेता हूं यहां पर circle बना लेंगे यहां पर मैंने ड्राव किया अब इसको मैं क्या नाम दूंगा यह आपका set x है अब पहली बाद set x के अंदर जो भी elements हो पहला यहां पर लिख तो set x के अंदर जो भी elements हो लिख लेते हैं यह जितने भी elements set x के अंदर लिखना हो सारे के सारे elements set U में भी है यह बत्त है इंडिवर्शन set में तो हो गई 8 9 10 11 12 13 और 14 ठीक है सो यह हो गया मेरा set x अब जो set x के अंदर जो element नहीं हो set x के बाहर लिख तो कौन कौन से element नहीं है 1 नहीं है 2 नहीं है 3 नहीं है 4 नहीं है 5 नहीं है 6 नहीं है 7 नहीं है 8 9 10 11 12 13 14 यह से text के अंदर है directly में मुझे क्या लिखना पड़ेगा यहां पे 15 15 15 16 17 18 19 और यहां पे 20 आयोप आपको समझ में आ गया होगा इतना से तो आप लोग समझ जाओ कितना हुशार तो हो आप लोग अब next one second one ले लेते अभी हम लोग सेम उनिवर्सल सेट तो हम लोग को यह करके कंसिडर करना होगा इसके अंदर क्या-क्या अलिमेंट्स आएगा से वां तो क्यान देहा है और वां यह तो यह अंदर क्या-क्या क्या आपकि प्रम नंबर फंक प्रम नंबर होना चाहिए why is the prime number from 1 to 20 prime number लिखना है 1 से लेके 20 दख okay so 1 तो prime number में आता ही नहीं 2 3 then 5 7 11 13 सब्सक्राइब नंबर है आपको बोला गया है कि प्राइम नंबर लिखना है के लिए वन से लेके 20 के दीच में अभी हम लोग यहां पे एक वेल डाइग्रम ड्रॉ कर लेते हैं सबसे पहले आपको क्या कर अपड़ा है एक रेक्टैंगल ड्रॉ करना होगा यहां पर हम लोग यह रेक्टैंगल को ड्रॉ कर रहे हैं अब इसको यहां पर यह जो रेक्टैंगल है इसको हम लोग क्या करेंगे यू से रिप्रेजिंट कर देंगे यह क्या हो जाएगा अपका इनिवर्स सेट हो गया नेक्स्ट अब इनिवर्स सेट हो गया सभी आलिमेंट से अब सयट वज रॉमें इता आपके यो एक मैं एक बना लेता हूं बना तो अच्छा लगए अब आपको समझ में आता होगा यहां पर इसको हम लोग क्या नाम देंगे सेट वाई यहां पर सेट वाई हो गया अब सेट वाई के अंदर जितने भी अलिमेंट से लिख लेते हैं हम लोग टू ट्री वाई सेवन लेवन फोड़ा प्लू गैप दे देखर ज्यादा लिखना यहां पर जगा नहीं हो से जगा की कमी के कारण में थोड़ा यहां पर स्पेस कम दे रहा हूं थर्टीन सेवन्टीन और नाइंटीन इस तरह से आपको लिखना है यहां पर नाइंटीन समझ में आ जाए आपको अब जो बचा हुआ जो एलिमेंट सेट वाई के अंदर नहीं हो सेट वाई के बाहर लिख दो यहां पर है एक हैाँ कि बाहर लिख देखे है क्या चानिए वन नहीं 2 ا study 4 नहीं 5 नहीं 6 after इन 7 है, 8 नहीं, 9 नहीं, 10 नहीं, 11 है 12 नहीं, 13 है 14 नहीं, 15 नहीं, 16 16 17 18 19 20 इस तरह से मैंने इसको रिप्रेजटेंट कर दिया यह हो गया अभी आप लोग काम कर सकते हो इसको हम लोग कॉमनली रिप्रेजिन इसको कर सकते हैं कॉमनली मतलब दोनों सेट को एक साथ आप लोग एक ही रेक्टैंगल मतलब एक ही उनवेशल सेट लोग और दोनों यहां पर, बढ़ा सा हम लोग यहां लेंगे इनिवर्सल सेट बनाते हैं यह है आपका इनिवर्सल सेट इसको हम लोग कैपिटल लीव से रिप्रेजेंट करेंगे अब दो सेट ले लेंगे यहां पर, चला यह है हमारा next यहां पर अभी हमने दो सरकल ड्रॉ कर लिया, एक सेट एक्स के लिए और एक सेट वाई के लिए यहां पर इसको हम लोग नाम दे देंगे यह है आपका सेट एक्स और यह है आपका सेट वाई अब पहले बात तो यह जो है यह हमने ऐसा क्यों बनाया क्योंकि यह जो है दोनों सेट के अंदर कुछ कॉमन अलिमेंट रहेगा तो हम लोग यहां पर रिप्रेजेंट कर देंगे अब जैसे कि देखो सेट एक्सेट वाई में कुछ कॉमन अलिमेंट क्या दिखर आपको एट तो नहीं है नाइन दोनों में नहीं है टैन लेवन देखो लेवन जो है दोनों में है यहां पर 11 और 13 जो है दोनों में कॉमन है तो इसलेवन और 13 तो यहां पर 11 और 13 यह कॉमन है अब सेट एक्स के अंदर कौन-कौन से अलिमेंट से लिख दो जड़ा 8 9 10 11 12 13 14 तो 11 13 तो हो गया तो 8 9 इसको डिफरेंट कलर में लिख लेते जारा 8 9 10 11 हो गया 12 13 भी हो गया 14 तो यहां पर शुरू करेंगे 2 से 2 3 तो इसके प्राइम नमबर क्यादा पाइब 7 फिर 11 हो गया 13 हो गया 17 और 19 तो यहां पर बचा हुआ बचा हुआ बचा हुआ यह दोनों सेट के बाहर मत्ति इन्युवर्सल सेट का भी लिखना है न आपको यहां पर इन्युवर्सल सेट में क्या बच गया यहां पर नहीं प्रूर्सल सेट है 11 टूवर्सलिटा के सिफ्तिन नहीं इस तरह से आपको क्या करना है ऐसे रिप्रेजेंट करना है तो आपको समझ में आ गया होगा इसका आपको स्क्रिंशॉट लेना है तो स्क्रिंशॉट ले लेंगे और अभी अब लोग नेक्स्ट वन की तरफ में बढ़ जाते हैं थर्ड वन क्या देखा रखा है यहां पर सब्सक्राइब आपको यहां पर यहां पर लिख लेता हूं आपको सबसे पहले यहां पर यहां पर पड़ाइब तो विल पड़ाइब के भी हम लोग elements को निकाल लेते हैं पी डैश के elements क्या क्या रहेंगे तो जो एको पी डैश मतलब क्या हो गया पी कॉंपलिमेंट तो सेट पी के अंदर जो भी element है वो छोड़ दिया जाए अब जो element नहीं है वो पी डैश हो जाएगा तो element कुन से नहीं है 2 नहीं है 3, 4, 7, 10 8 नहीं है 2, 8, 9 नहीं है 10 तो है 11 नहीं है 12 नहीं है तो आयो पॉपक को समझ में आया होगा यह तो काफी सिंपल है कॉंपलिमेंट आपको निकालने आ जाएगा पी सेट पी के अंदर जो भी element present नहीं हो पी डाश बन गया तो कॉंपल साइलिमेंट नहीं है जैसे इनवर्सल सेट में 2 है तो यहाँ पे 2 लिख दिया 2 नहीं है 3 नहीं लिखेंगे 4 तो दोनों में नहीं है 4 नहीं लिखेंगे यहाँ नहीं है अब हम लोग क्या करेंगे नहीं द्रम करिंगे सब्सक्राइल भूक्रात divine weet तो यह है यह है हमारा इनवर्सल सट अक उंखुच 'll मै nenhum ट्रमिक कटावच और पी ng लिखू करना है तो पी युमर्सल सेट कर लेते हैं यहां पर इस set का नाम हम लोग क्या देतेंगे set P, यह आपका set P है, set P के पास जो element से लिख लेते हैं, 1, 3, 7, 10, अब जो बचा हुआ element है, जो set P के पास नहीं है, वो हो गया P dash, तो P dash में कौन-कौन से elements लिख होगे, P dash मतना P complement, यहां पर 2, 2 आगया, then 8 आगया, 9 आगया, 11 आगया, और 12 आगया, बस बहुत ही simple है, देख लो ज़रा, set U बनता है कि नहीं, मतलब P और P dash, दोनों मिलाएंगे, तो set U बन जाएगा, मतलब universal set बन जाएगा, यहां पर आप लोगको लिखना पड़ेगा, P dash है, यह आपका P dash है, P complement, P complement, यह देखने का आपको समझ में आ जाएगा, यह तो हो गया, आपका first one, second one, verify करना है, P dash का compliment हो, P आना चाहिए, इसका हम है, verify करना, चलो, अभी होगी, verify कर लेता, यहां पर, U और P तो है, आपके पास, verify करना, P dash का compliment P आना चाहिए, तो, U भाई, U क्या है आपके पास, U है, one, two, three, seven, eight, nine, ten, eleven and two है, काफी simple साई है, next, set P, set P, जो है, वो क्या है, one, three, seven and ten, अब मुझे बता दो, set P dash, P dash क्या होना चाहिए, P dash मतलब set P के अंदर, जो भी element छोड़ दिया जाएगा, तो P dash होना चाहिए, तो, कौनसा elements नहीं है, P के अंदर, two नहीं है, three है P में, seven भी है, फिर eight नहीं है, eleven नहीं है, or two l नहीं होगा, अब मुझे क्या करना है, P dash का compliment निकालना है, इस diagram में देखो और देखो जा रदा मुझे P dash का compliment निकालना है नहीं हों इसका compliment पन जाएगा, तो, तो, P dash का compliment कॉंप्लिमेंट और पी डाइस कॉंप्लिमेंट पी डाइस मत्पप क्या होना चाहिए यहां पर पर क्या रिखेंगे प्रम तो हमें क्या बता चलता है यहां पर पी डाइस का कॉंप्लिमेंट को इक्वल है किसे इक्वल है इस तरह से इसको सॉल करना है बहुत ही सिंपल है चलिए अब फोर्ट सम के तरफ पे बढ़ जाते हैं आपको यहां पर सबसेट लिखने गोला यहीं पर दिया गया चलो और सब्सेट भीरइब किसेटा है सथेटाहि जगर डिया है फट्रिआ यह हम ने कर लिया है है इतो हों हो गया हमारा सब्सेट असकर आपको डिक leal उच्छी संप्स हील्की अपूकी ना आपको तीन लिखना है अब लिख दो इसमें से आप तीन एलिमेंट का एकसेड बना दो फिर फिर वन टू सेवन आप लोग बहुत सारा लिख सकते हो मैं दो-दो का भी बना सकता हूँ 1,2,2,2,7 अब बाकी का आप लोग बना लो आपको सिर्फ तीन ही बोला गया लिखने के लिए तो हो गया तीन हमारा तीन से ज्यादा ही लिख दिया चलो अब हम लोग डायर्क लिख लिख लेते हैं क्या दिया गया है राइट जा सबसेट र पुने से ए अपको säत का रिलेशंशिप बाता दो इसमें सेत के बीच में है यहाँ लिख इनके बीच का सब्सेट रेलेशंशिप बता दो कोनस का सब्सेट हो ना जा सीकिर है P, P is the set of all resident of Pune, okay, can P be the subset of India, P क्या subset बन सकते हैं India का, yes, क्योंकि all resident of Pune are the resident of India, okay, so हमारा पहला subset relationship क्या आएगा, P is the subset of I, okay, P क्या आएगा, subset आएगा I का, okay, sorry, India का, not I, P is the subset of India, मतबब set B का आएगा, तो पहला relationship क्या आएगा, क्या आएगा हमारा P जो है, subset आएगा B का, okay, क्योंकि यहां पर reason क्या लिखेंगे, since all resident of Pune are the resident of India, okay, तो पूने के जितने भी लोग है, हो सारे के सारे इंडिया के resident है, क्या, P can be subset of H, H हो सकता है, क्योंकि पूने के जितने भी लोग है, महारास्ट्रा के भी तो resident है, yes, तो महारास्ट्रा के अंदर आता है न, पूने, तो हम लोग यह भी कह सकते है, हमें, P जो है, again, subset of H, क्यों भाई, since, हमनों क्या बोलेंगे, all, resident of, कूने, are the, resident of, महारास्ट्रा, तो इस तरह से आपको यह करना है, अभी second देख लेते हम लोग, यह तो हो गया आपका, क्या पूने और भी किसी का subset बनेगा, नहीं, okay, M, M देख लो, M is the set of all resident in Madhya Pradesh, okay, I is the set of all resident in Indoor, तो अभी Indoor का ले लेते, तो I, एक तो यहाँ पे, I, एक तो resident बनेगा, India का, okay, so Indoor, all, all the resident of Indoor can be a resident of India, yes, of course, it is true, okay, यह एक subset बन गया, फिर उसके बाद में, Indoor के जितने भी resident है, वो resident रहेंगे Madhya Pradesh के, यह एक subset बन गया, okay, so I can be subset of B, and I can be subset of M, तो यहाँ पर मैं एक इजर लिख देता हूँ, I जो है, वो subset है, B का, अब B को ने भाई, यहाँ यहाँ पे, B all resident of India है, यहाँ पे क्या reason में लिख उन्वाँ है, since all resident of, all resident of Indoor, okay, all resident of Indoor are the resident of India, Okay, तो क्या लिखेंगे, आई जो है, वो subset आएगा, B का, okay, क्योंकि यहाँ पे, हमलोग क्या बूलेंगे, since all resident of, all resident of Indoor, अर्दी प्रेस्टेंट ओफ इंडिया यह होगे आपका नेक्स्ट वन आई कान अल्सों बिए सब्सेट अफ एम मद्या प्रदेश एम मिन्स वाट मद्या प्रदेश तो यहां पर हमनों भोबी लिख लेते हैं आई जो है वो सब्सेट रहेगा एम का विजन में क्या बताएंगे सिंस अगें अल्सीडेंट ओफ इंदोर अर्दी प्रेसिडेंट ओफ मद्या प्रदेश यह आपने कंप्लेट कर लिया अब आपको यहां पर सकेंड कोश्यन में क्या पुछा गया वीच सेट कैन भी दा इनिवर्सल सेट आप देवाव सेट मत्ति जितने भी सेट हैं कौन सेट इनिवर्सल सेट होगा पूने मद्यप्रदेश इंदोर यहमारस्ट्रा इन सभी कि सीटीजन जो नागरिक है वो सारे के सारे इंडिया के नागरिक होंगे तो हम लोग क्या बोलेंगे इंडिया बी जो है वो क्या है मतलब सभी सब जितने भी सेट सारे के सारे सेट क्या बी के सबसेट हैं औक है यहाप अमड़ों क्या बोलेंगे यही पी पर बता देता हूं क्या है पी एम ओके आई पी एम आई फिर यह एच यह सारे के सारे क्या है सबसेट है मतलब किसके सारे के सारे सबसेट है बी के अब यहाँ पे रिजन में लिख दूँगा Since All the Residence पूने पूने हो गया मध्यप्रदेश हो गया फिर इंदोर हो गया फिर महराष्ट्रा हो गया अब आड़ दी रिसिडेंट आफ इंडिया मतलब यह सब जितने भी रिसिडेंट है पूने मत्यप्रदेश इंदोर महराष्ट्रा यह सब के सब क्या है आड़ दी आड़ दी रिसिडेंट आफ इंडिया आड़ दी अगर ऐसा है तो दैर्फोर हम लोग क्या बोलेंगे दैर्फोर इनुवर्सल सेट हम लोग को चूज करना है तो अगोगा दो अगहाद के सब दी नुवर्सल सेट आए दो जेंगा आड़ जेंगा यृट आगा दो ज्यूज के सब्सक्राइख का ल्र काइंट आफ आख ऑकंप् set for the set given below अब क्या बोला गए यहां पर set a set of multiple of five मत्तों five का multiple लिखना आपको set a put out लिख लेते हैं आपर तो क्या आएगा five comma ten comma fifteen comma twenty comma twenty comma twenty five comma dot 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 यह चलते ही जाएगा आगे set five का multiple बोला है यहां पर set b बोला गए set of multiple of seven seven comma fourteen comma twenty one comma twenty one comma twenty eight comma dot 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 multiple of seven बोला है set c multiple of 12 12 comma 24 comma 36 comma 48 comma dot dot okay अब आपको बोला गया है कि which set of number could be the universal set अब यहां पर अब यह सारे के सारे क्या नंबर यह सारे के सारे नंबर है whole number integers है okay तो हम लोग यह natural number यह whole number integers इन में से कोई भी किसी को भी हम लोग universal set कर सकते क्योंकि यह सारे के सारे अब यह number जो आगे continue होते जा रहा है तो हम लोग कैसे बताएंगे कि इन में से तीनों में से कौन से से जो universal set को हम लोग consider कर सकते हैं कि एक तो multiple of five मतलब कहां तक जाएगा unlimited multiple of seven मतलब कहां तक क्लिक होगे multiple of 12 कहां तक जाएगा अकिरकार यह सभी के सभी number क्या है यह natural number whole number integer तो हम लोग क्या बोलेंगे यहां पर इन में से हम लोग natural number whole number integer कि से भी हम लोग एक universal set हम लोग consider कर सकते हैं तो यहां पर मैं बताने क्लिए में यहां पर लिखूंगा कि जो ए है वो subset of natural number हो सकता है okay a can be a subset of whole number a can be a subset of integer okay वैसी b set b जो है set b can be a subset of natural number set b can be subset of whole number okay set c के बारे में बता देते हैं हम लोग set c can be a subset of again natural number set c can be subset of whole number set c can be subset of teacher तो आपको बोला गया था which set of number could be chosen as the universal set okay in all of the above set okay natural number whole number integer can anyone be chosen as the universal set okay so I'm looking at the call in all of the above in all of the above set all of the above set anyone anyone from natural number natural number means what and yeah fair whole number means w yeah fair integer मेरी हुए हम लो मेरी ऐसे अब फेल्सेत हैनु नहीं सब्सक्राइब क्छोजन आस है यह एंडियू झाट कर संदट कर से और कंद कर से ऐसे वज ineallo यहां पर same, P is a set of integer भी चाहिए, multiple of 4, तो अगे नहां पर set P, एक integer है जो की 4 का multiple है, 4, 8, 12, 16, comma dot dot dot, t is a set of all even square number, मत्ब क्या बोल गया, जितने भी even number है न उसका square करो, बस, even number का है 2, 2 का square क्या है, 4, even number 4 है, 4 का square का है 16, पिर even number 6 है, 6 का square का है 36, even number 8 है, 8 का square का है 64, ऐसे करते करते हैं, आपको बोला गया है, मत्ब जितने भी even number उसका square करना है, आगे हैं यहां पर, यह सब number का है, national number, whole number, integer, मत्ब यहां पर भी आम लोग सेम जैसे प्रिविएसली दिखा, यहां पर जो P है, P can be a subset of N, P can be a subset of W, P can be a subset of Integer, यहां आपको बोला गया, T, T can be a subset of N, T can be a subset of W, T can be a subset of I, Integer, okay, so, this set of number, okay, so, we will recognize, from the above set, since, from the above set, okay, from the above set, okay, from the above set, anyone, anyone from, natural number, natural number, natural number, whole number, integer, can be chosen as universal set, can be chosen as universal set, okay, so, यह हो गया, आपका complete, काफि सिंपल सा है, जो नेक्स्ट वन सेटंथ वन एक लास्ट बचा गया है, क्या बोला गया, let all the student of a class, is an universal set, मतब, class में जितने भी student है, वो क्या universal set है, तो हम लोग यहां पे, आपे, क्या अपे, क्या है, ईो भी दा वाट, set of all students in a class, उफकोर हम लोग लोग वोग यह, उपो ही select करेंगे न, all students in a class, let's set a to the student to secure 50%, 50% तो यह क्या है set of student who secure 50% यहाँ पर set of student who secure to secure 50% और more marks in max okay so then write the complement of set set A का complement क्या आएगा मत्तब कोन आएगा जो बच्यों जो 50% रहेंगे ना तो बच्यों जो 50% रहेंगे वो क्या है वो secure less marks चाहिए कि नहीं अब 50% बच्चे क्या है more marks secure कर रहें तो बच्यों जो 50% रहेंगे वो क्या कर रहें है secure less marks मत्बब a dash complement of set A मत्बब हमें क्या लिखना पड़ेगा a dash तो complement of यहां पर में लिखते तो complement of set A मत्बब क्या आएगा a dash तो a dash मत्ब को रहेंगा set of student who secure 50% less marks in max okay less than 50% marks in max set of student who secure less than 50% marks in max okay यहां पर आपका यह जो है question number 7 मत्बब इसके साथ साथ आपका practice set number 1.3 भी complete हो गया अच्छे से समझ में आगे होंगे एक बार अच्छे से आप लोग वीडियो को देख लिजेगा so that कोई भी डाउट रहे गया तो आप लोग उसको clear कर सकते हो ठीक है so मैं आशा करता हूँ कि आपको यह वीडियो मेरा पसंद आया होगा और आप भी जो है यह ही जो मेरे चैनल को grow करना में मेरी मदद करोगे इस चैनल को आप लोग मतब इस वीडियो को आप लोग दूर दूर तक आप अपने फ्रेंड्स तक पहुचाओगे मतब आप लोग वहां तक शेयर करोगे जिनको जरुवत है इसी उमीद के साथ मैं अपना वीडियो जो है घरम करता हूँ जल से जल में एक नए वीडियो के साथ में आपके साथ में फिर से मिल जाओंगा तब तक लिए दोस्तों गुडबाए कि रखब ऑज прыust के साथ में जरुचाओ